TVS Apache 310RR जो BS6 engine के साथ 2020 में आया है ये दो color options में available है titanium black and racing red, racing red color आप अल्रेडी इसके BS4 engine में देख चुके हैं titanium black को एक new color option के तौर पे TVS ने इस Apache में introduce किया है पहले जो दो color options आते थे वो आते थे glossy black और एक था matte black और उन दोनों का proper combination हमें इस titanium black में देखने मिलता है overall अगर इसके length को देखें तो वही 2001 mm है और इसकी height वही same 1135 mm है एक जलग में इसके engine और जो भी mode है उसे मैं फिर से आप लोगों को रूबरू करा देता हूँ तो इसका वही same engine जो capacity है वो है 312.2 cc का पर इसके जो modes है मतलब जो इसका power output और दूसरा जो torque का specification up ये down में है वो दो प्रकार के modes में divide किया गया है rain and urban mode में आपको 25.8 hp का power मिलता है और वहीं पर आपको 25 anm का torque मिलेगा फिर जैसे ही आप अगर sports और track mode में switch करते हैं तो आपको इस vehicle का highest power मिलेगा जो है 34 hp का और वहीं पर आपको torque मिलेगा 27.3 anm का इसके अलावा इसमें electronic throttle control feature भी introduce किया गया है in the upgraded Apache 310 RR अब एक नज़र TVS के द्वारा जो maximize unit है इस अपाची की उस पर एक नज़र डालते हैं जिसकी पूरी information आपको official website पे मिल जाएगा तो अगर आप urban and rain mode का इस्तमाल करते हैं तो इसकी maximize speed आप 125 km पर आर तक जा सकते हैं या probably थोड़ी सी उससे ज़ादा क्योंकि इसका जो power है वो थोड़ा सा कम produce करता है as compared to next mode जो है sports and track mode जिसकी maximize जो speed है आप 160 km पर आर जा सकते हैं जो official जानकारी इस tvs ने अपाचे के लिए दिया है अब इसमें जो एक और features है या फिर कह सकते हैं कि number जो revised हुआ है वो ये कि 0 to 60 km पर आर आप 2.93 seconds में जा सकते हैं और 0 to 100 km पर आर 7.17 seconds में जो ये थी कुछ information जो थोड़ी सी upgraded हुई है website पे जो इस अपाचे में जब हम पूरी तरह से एक drive experience लेंगे तो confirm हो जाएगा So this is a important features आने वाले कुछ दिनों में मैं इसके proper drive experience के साथ आपको मिलूंगा तो subscribe ज़रूर करे इस channel को so that you will be in touch